हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class. And इस समय हम डिस्कस कर रहे हैं subject SAPM, that is security analysis and portfolio management का ये सब्जेक्ट इस समय हम डिस्कस कर रहे हैं। एंड इस सीरीज में आज मेरा थर्टी फर्स्ट लेक्चर वीडियो है। तीस लेक्चर वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूं एंड आज हमारा इक्कीस इकतीसवां लेक्चर वीडियो है। तो चलिए एक बार शॉर्ट में आपको बताती हूँ कि ये जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं इस समय, हमारा जो चैप्टर है that is about risk. Risk का चैप्टर इस समय हम पढ़ रहे हैं एंड इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ चुके हैं एंड आज के लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे ये भी आपको पहले मैं बता देती हूँ, उसके बाद हम लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो आ, हम जो ये चैप्टर हमारा जो चल रहा है रिस्क का, इसमें मैं आपको डिटेल में बता चुकी हूँ अबाउट रिस्क। रिस्क क्या होता है इसको हमने एग्जाम्पल के साथ समझा है। रिस्क के कंपोनेंट कौन-कौन से हैं या कह लीजिए रिस्क कितने टाइप का है ये भी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। तो रिस्क दो टाइप का होता है, एक होता है systematicrisk और एक होता है unsystematicrisk. Systematicrisk को फर्दर तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जा सकता है, एक है मार्केट रिस्क, एक है इंटरेस्ट रेट रिस्क, एक है परचेजिंग पावर रिस्क। तो ये तीन टाइप के होते हैं। unsystematicrisk दो टाइप का होता है, business risk and financial risk. ठीक है, तो ये हो गए डिफरेंट टाइप के रिस्क। तो ये सब हम पिछले लेक्चर वीडियो में इस चैप्टर में पढ़ चुके हैं। ठीक है, एंड आज हम इसके आगे पढ़ने वाले हैं। आज से हम riskcalculation के बारे में समझेंगे। ठीक है, तो देखिए हम जानते हैं कोई भी रेशनल इन्वेस्टर है, कोई भी समझदार इन्वेस्टर है, वो इन्वेस्ट करने से पहले, ठीक है, किसी भी सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करने से पहले क्या करेगा, रिस्क एनालिसिस करेगा। वो जिस भी सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट के लिए सोच रहा है उसका प्रॉपरली रिस्क को कैलकुलेट करेगा, सोचे समझेगा, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट के लिए जाएगा। ठीक है, तो अभी तक हमने जितने भी टाइप ऑफ रिस्क पढ़े हैं ना, ये क्या है, ये है क्वालिटेटिव टर्म में रिस्क। ठीक है, अभी तक हमने जितने टाइप के रिस्क पढ़े हैं, market risk, interest rate risk, purchasing power, business and financial risk, अभी तक जितने हमने रिस्क पढ़े हैं ना, वो क्या था, रिस्क को हम आ, मतलब कैलकुलेट कर रहे थे, अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे थे इन क्वालिटेटिव टर्म। लेकिन रिस्क को क्वांटिटेटिव टर्म में, नंबर्स के फॉर्म में कैलकुलेट करना बहुत जरूरी है। ठीक है, तभी आप कंपैरिजन कर पाएंगे। ठीक, ये बात समझ में आई। रिस्क को क्वांटिटेटिव टर्म में, नंबर्स के फॉर्म में एक्सप्रेस करना बहुत जरूरी है, तभी किसी दो सिक्योरिटी को, कंपनी ए के शेयर, कंपनी बी के शेयर, आप तभी कंपेयर कर पाएंगे when you know the risk of these security in quantitative term, number के फॉर्म में जब आपको पता है। ठीक है, एंड एक बात और है कि रिस्क जो होता है ना, आप एकदम एक्यूरेट हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट एक्यूरेसी के साथ किसी भी रिस्क को कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि रिस्क तो बहुत सारे फैक्टर्स के कारण होता है। ठीक, जैसे सोशल रिस्क, मतलब सोशल फैक्टर्स के कारण रिस्क हो सकता है, पॉलिटिकल फैक्टर के कारण, इकोनॉमिक फैक्टर के कारण, मैनेजरियल एफिशिएंसी इनएफिशिएंसी के कारण, तो रिस्क तो बहुत सारे फैक्टर्स के कारण हो सकता है। तो रिस्क को एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ निकालना ये मुश्किल है। ठीक, बट फिर भी कह लीजिए रिस्क का हम एक अप्रोक्सीमेट मेजर हम कर सकते हैं क्वांटिटेटिव टर्म में, अगर हम रिस्क को कैलकुलेट करना चाहते हैं तो। ठीक है, तो वही आज हम पढ़ने वाले हैं, रिस्क को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो standard deviation एक टूल है, standard deviation एक टूल है जिसकी मदद से हम रिस्क को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक, तो वही आज हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, standard deviation क्या होता है, इसका क्या significance है and how we can calculate the standard deviation. हम standard deviation कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, उससे हमें रिस्क के बारे में क्या आइडिया लगता है, ये सब हम डिटेल में समझेंगे। एक एग्जाम्पल लेके डिटेल में समझाऊंगी। ठीक है, तो ये हमें आज के लेक्चर में पढ़ना है। और फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सीआरएल, कैरेक्टरिस्टिक रिग्रेशन लाइन, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ग्राफ के साथ समझेंगे। फिर उसके बाद मैं आपको बीटा के बारे में बताऊंगी, अल्फा के बारे में बताऊंगी, इन सबको कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये सब हम डिटेल में समझेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, जल्दी से आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। तो रिस्क, रिस्क तो पता है ना, ये चैप्टर जब मैंने शुरू किया था तो डिटेल में एक लेक्चर मेरा केवल रिस्क के बारे में है, रिस्क होता क्या है। तो रिस्क क्या है, it is the probability of loss, यानी लॉस होने की जो संभावना है दैट इज कॉल्ड रिस्क. एक डेफिनेशन ये है। दूसरी डेफिनेशन क्या है जो यहाँ पे फिट बैठती है, दैट इज फिट तो दोनों ही है, मतलब यहाँ पे सिक्योरिटीज के टर्म में दोनों डेफिनेशन सही है, लेकिन सिक्योरिटीज के टर्म में, ठीक है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की हम बात कर रहे हैं, फाइनेंस की बात कर रहे हैं, तो सिक्योरिटीज के टर्म में यहाँ पे जो डेफिनेशन है रिस्क की वो क्या है, वेरिएशन इन रिटर्न, यानी जो भी रिटर्न आ रहा है उसमें कितना वेरिएशन आ रहा है, दैट इज कॉल्ड रिस्क. अगर कोई सिक्योरिटी उसमें बहुत ज्यादा वेरिएशन है उसके रिटर्न में, इसका मतलब क्या है, रिस्क इज हाई. कोई सिक्योरिटी है उसके रिटर्न में कम वेरिएशन है, मतलब क्या है, रिस्क इज लो. तो रिस्क बेसिकली क्या होता है, risk is the variation in return. Return में जो वेरिएशन होता है ना, दैट इज कॉल्ड रिस्क, इसी को रिस्क कहते हैं। ठीक, अब आपको याद आ रहा होगा हमने जब स्टैट्स पढ़ा है, अगर आपने मेरे चैनल से स्टैट्स की प्लेलिस्ट अगर देखी है या आपने स्टैट्स तो पढ़ा ही होगा BBA में, वैसे क्लास इलेवन ट्वेल्थ में भी है, उसके बाद BBA में या MBA में भी स्टैट्स जब पढ़ा होगा तब आपने एक टर्म पढ़ा होगा standard deviation. याद आ रहा है, standard deviation पढ़ा था। तो नाम क्या है, standard deviation. डेविएशन मतलब डेविएट होना, ठीक है, डिस्पर्जन। तो standard deviation बेसिकली क्या था, डेविएशन फ्रॉम द स्टैंडर्ड, यानी स्टैंडर्ड मतलब मीन, मीन से कितना डेविएशन हो रहा है, जो मीन है मीन से कितना डेविएशन हो रहा है, कितना डिस्पर्जन हो रहा है, वही हम मेजर करते थे standard deviation से। और यही तो रिस्क है। रिस्क क्या है, risk is the variation in return, यानी रिटर्न में कितना वेरिएशन आ रहा है, यही तो रिस्क है। और standard deviation क्या मेजर करता है, standard deviation मेजर करता है डेविएशन फ्रॉम द स्टैंडर्ड, यानी deviation from the mean, mean से कितना डेविएशन हो रहा है, ये standard deviation मेजर करता है। तो यानी standard deviation एक ऐसा स्टैटिस्टिकल टूल है, हमारे पास एक ऐसा स्टैटिस्टिकल टूल है standard deviation के नाम का, जिससे हम क्या मेजर कर सकते हैं, जिससे हम मेजर कर सकते हैं किसी भी सिक्योरिटी, किसी भी स्टॉक का क्या रिस्क है, ये मेजर कर सकते हैं। वो जो सिक्योरिटी है उसमें कितनी वोलेटिलिटी है, ठीक है, वो सिक्योरिटी कितना वेरी कर रहा है, कितनी वोलेटिलिटी है, ये मेजर कर सकते हैं। किससे? Standard deviation से। ठीक है, तो standard deviation क्या है? Standard deviation एक स्टैटिस्टिकल टूल है विच मेजर्स द रिस्क, या कह लीजिए वोलेटिलिटी मेजर करता है। Standard deviation measure the dispersion of data point around the mean. जो standard deviation है वो क्या मेजर करता है? डिस्पर्जन ऑफ डेटा पॉइंट, यानी ये जो डेटा है, बेसिकली रिटर्न का जो डेटा है वो कितना डिस्पर्ज है, कितना वेरी कर रहा है अराउंड द मीन, मीन के अराउंड कितना वेरी करता है, ये हम Standard deviation से मेजर कर सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पे मैंने कुछ और डेफिनेशन भी लिखी है Standard deviation की। तो Standard deviation क्या है? एक risk measurement टूल हो गया। Standard deviation एक टूल है जिससे हम क्या मेजर कर सकते हैं? रिस्क मेजर कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि रिस्क क्या होता है? Risk is the variation in return, and standard deviation भी तो क्या बता रहा है? वेरिएशन बता रहा है रिटर्न में। ठीक है, तो standard deviation is a risk measurement tool जो शो करता है कि जो रिटर्न है किसी भी कंपनी का, जो रिटर्न है किसी भी स्टॉक का जो रिटर्न है वो कितना स्प्रेड है, कितना डिस्पर्स्ड है, ठीक है, कितना वेरी कर रहा है। तो this is standard deviation. And standard deviation का जो फॉर्मूला है वो अभी मैं आगे आपको बताऊंगी, बट आपने वेरिएंस सुना होगा, जब मैंने स्टैट्स में Standard deviation पढ़ाया था वहां पे वेरिएंस भी पढ़ाया था। तो Standard deviation क्या होता है? Simply square root of the variance. Standard deviation क्या होता है? वेरिएंस को स्क्वायर रूट करिए तो Standard deviation निकल आएगा। या Standard deviation और कैसे निकाल सकते हैं? It is the square root of the sum of square deviation from mean divided by number of observation, divided by number of observation. ठीक, ये क्या है? ये बस मैंने यहाँ पे लिख दिया है, अभी मैं फॉर्मूला आगे बताऊंगी तो अच्छे से समझ आएगा। Standard deviation क्या है? स्क्वायर रूट किया जाता है। किसका स्क्वायर रूट किया जाता है? Sum of the square deviation. पहले आप डेविएशन निकालते हैं, उसको सम करते हैं, फिर उसका स्क्वायर करते हैं, ठीक है, उसको डिवाइड करते हैं नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से और फिर उसका स्क्वायर रूट लेते हैं, तो Standard deviation निकल आता है। ठीक, और एक चीज और है, अगर कोई स्टॉक है उसका हाई Standard deviation है तो इसका मतलब क्या है? देखिए हाई Standard deviation यानी डेविएशन जो हो रहा है मीन से वो हाई है, यानी वोलेटिलिटी बहुत ज्यादा है, यानी वो स्टॉक क्या है? वोलेटाइल है, हाई रिस्की है, रिस्क उसका बहुत हाई है। लेकिन अगर कोई कंपनी है जिसका Standard deviation कम है, यानी deviation from the mean, mean से डेविएशन कम है, तो इसका मतलब क्या है? वो जो सिक्योरिटी है दैट इज स्टेबल, वो स्टेबल है, लेस रिस्की है। तो this is the significance of standard deviation. तो इससे हमें Standard deviation से हमें उस सिक्योरिटी के रिस्कीनेस, उस सिक्योरिटी के वोलेटिलिटी के बारे में पता चलता है। ठीक है, और दो कंपनीज है, सपोज करिए कंपनी ए है, कंपनी बी का Standard deviation, इनके रिटर्न का Standard deviation दिया गया है, तो आप उसको देख करके पता कर सकते हैं कि which security is more risky, कौन सी ज्यादा रिस्की है। तो basically standard deviation help to measure the relative riskiness of an asset. किसी भी एसेट, किसी भी सिक्योरिटी, किसी भी कंपनी के शेयर की रिस्कीनेस आप पता कर सकते हैं Standard deviation की वैल्यू को देख करके। ठीक है, तो आई होप अब आपको Standard deviation अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, आ गया है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम, अब मैं आपको एक क्वेश्चन कराती हूँ।
क्वेश्चन का ये है एग्जाम्पल के साथ हम समझते हैं कि standard deviation हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक, करें क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पे मैं मैंने लिया है दो कंपनीज है, एक है कंपनी ए, एक है कंपनी बी। हम इनका क्या है standard deviation निकालेंगे। हम ये बेसिकली जानना चाहते हैं कि कौन सी कंपनी जो है वो ज्यादा रिस्की है, किस कंपनी में मुझे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। दो कंपनी है, कंपनी ए है, कंपनी बी है, मुझे मुझे डिसीजन लेना है कि मुझे किस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो मैं तो उस कंपनी के शेयर खरीदूंगी ना जो कंपनी क्या है, लेस रिस्की है। मैं उसी कंपनी के साथ जाऊंगी जो कंपनी लेस रिस्की है। अभी कैसे पता चलेगा, तो अगर मुझे ये इनके रिटर्न का डेटा दिया है, ठीक है, ये जो कंपनी है इसका रिटर्न मुझे बताया गया है और पीआई मतलब प्रोबेबिलिटी, इस रिटर्न की क्या प्रोबेबिलिटी है ये बताया गया है। तो इस डेटा की हेल्प से I can calculate the standard deviation of these two company. मैं इन दोनों कंपनी का अगर मुझे रिटर्न दिया गया है और probability of this return, PI क्या है प्रोबेबिलिटी, इस रिटर्न की क्या प्रोबेबिलिटी है ये अगर मुझे बताया गया है तो I can calculate the standard deviation. मैं Standard deviation कैलकुलेट कर सकती हूँ, ठीक है। एंड Standard deviation की वैल्यू को देख के मैं पता कर सकती हूँ ना कि कौन सी कंपनी ज्यादा रिस्की है, कौन सी कम रिस्की है। तो वही तरीका मैं यूज करूंगी, ठीक। बट उससे पहले अभी आपको फॉर्मूला भी बताऊंगी, बट पहले हम देख लेते हैं हमें डेटा क्या दिया है। तो देखिए ये कंपनी ए है, इसका रिटर्न क्या है, सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है, टेन है, इसके रिटर्न्स हैं, ठीक। सिक्स रिटर्न होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, point one zero. Seven return होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, पॉइंट टू फाइव। एट की प्रोबेबिलिटी ये है, नाइन की प्रोबेबिलिटी ये है, टेन की प्रोबेबिलिटी ये है, ठीक। ऐसी कंपनी बी है, कंपनी बी के रिटर्न क्या है, फोर है, सिक्स है, एट है, टेन है, ट्वेंटी है। फोर की प्रोबेबिलिटी क्या है, पॉइंट वन, सिक्स की point two, point four, point two, point one, ठीक है। ये इसकी प्रोबेबिलिटीज है। तो रिटर्न ये हो गया, इसकी प्रोबेबिलिटी ये है, ठीक है। तो मैं आपसे कह रही थी ना कि हम क्या कैलकुलेट करेंगे, हम कैल, हमें कैलकुलेट करना है Standard deviation. तो सबसे पहले देखते हैं Standard deviation का फॉर्मूला क्या है। तो this is the formula for calculating the standard deviation. Standard deviation को कैलकुलेट करने का ये है फॉर्मूला। देखिए फॉर्मूला क्या है। अच्छा, सिग्मा जो है ना, this is the symbol of standard deviation. Standard deviation का सिंबल क्या है, सिग्मा, ये। तो Standard deviation का फॉर्मूला क्या है, Standard deviation का फॉर्मूला है under root summation i equals to one से लेके एन, ठीक है। ये क्या है कि कितना डेटा आपको दिया गया है। तो यहाँ पे आपने देखा इस क्वेश्चन में मुझे फाइव डेटा दिया है, सिक्स सेवन एट नाइन टेन, यहाँ पांच डेटा दिया है। तो आई इक्वल्स टू वन से लेके एन पी, ठीक है, P is probability, P is probability, ठीक है, P R I, R I minus E R, R I क्या है, रिटर्न है, ई आर क्या है, एक्सपेक्टेड रिटर्न है, ई आर क्या है, एक्सपेक्टेड रिटर्न है। फिर इस ब्रैकेट को क्लोज करिएगा, ठीक है, एंड इसका आप करेंगे स्क्वायर।
ठीक, तो this is the formula for calculating the standard deviation. ये standard deviation को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है। ठीक है, एक बार फिर से लिख रही हूँ, standard deviation equals to under root summation i equals to one से लेके एन, पी आई क्या है, पी क्या है प्रोबेबिलिटी, फिर ब्रैकेट में आर माइनस ई आर, ठीक है, और इसका होल स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, आर क्या है रिटर्न, ई आर क्या है एक्सपेक्टेड रिटर्न, इसका स्क्वायर कर देंगे और मल्टीप्लाई करेंगे पी से, तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा Standard deviation. और Standard deviation की वैल्यू को देख के हम बता सकेंगे कि कौन सी कंपनी ज्यादा रिस्की है, कौन सी कम रिस्की है। और वेरिएंस की बात करें तो वेरिएंस क्या होता है, what is variance? Variance is square of the standard deviation. Variance क्या है, Standard deviation जो निकाला है उसका स्क्वायर करिए तो वेरिएंस आ जाएगा। तो बेसिकली अंडर रूट है इसका, अगर मैं स्क्वायर कर दूंगी तो अंडर रूट हट जाएगा ना, तो यानी वेरिएंस का फॉर्मूला क्या आ गया, वेरिएंस का फॉर्मूला सिंपली ये है, summation i equals to one से लेके n P R I minus E R का होल स्क्वायर। ठीक है, this is the formula for calculating variance. तो वेरिएंस पूछा जाए चाहे Standard deviation पूछा जाए, आप दोनों कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक, यहाँ पे हम Standard deviation निकालने जा रहे हैं और उसकी हेल्प से हम बताएंगे कि मुझे किस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए, कौन सी कंपनी ज्यादा रिस्की है, कौन सी कम रिस्की है। ठीक है, तो करना शुरू करें। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले देखिए पी प्रोबेबिलिटी दी गई है, आर आई दिया गया है, मुझे ई आर चाहिए। ई आर क्या है, E R is expected return. E R क्या है, E R is expected return. Expected return कैसे निकलता है, एक्सपेक्टेड रिटर्न के लिए सिंपली आप क्या करते हैं, एक्सपेक्टेड रिटर्न, तो हम जरा देख लेते हैं ये एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट कैसे होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले मैं एक्सपेक्टेड रिटर्न को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला बताती हूँ। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न बेसिकली क्या होता है, this is summation of i equals to one से लेके n P I R I. This is the formula for calculating expected return. Expected return को कैलकुलेट करने का सिंपल सा ये फॉर्मूला है, summation i equals to one से लेके n P I R I. P क्या है प्रोबेबिलिटी, आर क्या है रिटर्न। ठीक है, तो हमें क्या करना है, हमें चलिए यहाँ पे लिखती हूँ, हमें कंपनी ए का एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट करना है ना, तो पी I R I पहला, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए कितना होगा, सिक्स इंटू पॉइंट वन कितना हो गया पॉइंट सिक्स, तो जीरो पॉइंट सिक्स प्लस नेक्स्ट क्या है सेवन इंटू पॉइंट टू फाइव, ये क्या हो गया, ये हो गया are to और ये क्या है पी टू। ठीक है, सेवन इंटू पॉइंट टू फाइव, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट सेवन फाइव। ठीक, फिर अगला क्या है R three P three, R three क्या है एट और ये क्या है पॉइंट थ्री, मल्टीप्लाई करेंगे टू पॉइंट फोर, ये आ गया टू पॉइंट फोर प्लस अगला क्या है R four P four, this into this कितना आएगा two point two five, two point two five plus next क्या है आर फाइव पी फाइव, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए कितना आ जाएगा वन, ये आ गया वन। ठीक, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न जो है उसको एक सेकेंड, हम्म वेट वेट हाँ तो एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है तो सिंपली आप क्या करेंगे, इन सबको सम कर देंगे। निकाल लिया हमने, इन सबको सम करेंगे तो जब सम करेंगे आपका आंसर आएगा एट। तो इस तरीके से आप एक्सपेक्टेड रिटर्न कैलकुलेट करेंगे। ये समझ में आया कैसे मैंने कैलकुलेट किया? एक्सपेक्टेड रिटर्न के लिए simply summation i equals to one से लेके n P I R I. P I R I का मतलब क्या है, P one R one plus P two R two plus P three R three P four R four plus P five R five. तो यही हमने किया है, इन दोनों को मल्टीप्लाई, इनको मल्टीप्लाई किया है तो मल्टीप्लाई करके ये लिखा है और इन सबको सम कर दिया, सिंपली आ गया आंसर एट। यानी एक्सपेक्टेड रिटर्न जो है कंपनी ए का क्या है, कंपनी ए का है एट। इसी तरीके से कंपनी बी का मैं एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल सकती हूँ। क्या करूंगी, P one R one, P two R two, P three R three, P four R four, P five R five. ठीक है, इन सबको मैंने इनको इनको मल्टीप्लाई करके ये वैल्यू निकाली और इन सबको सम किया तो पाया कि इसका आंसर भी आ गया एट। तो इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि company A and company B दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या है, दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न है एट। ठीक, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न तो सेम आया, लेकिन हमें तो Standard Deviation निकालना है ना, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न हमारा एट आ गया है, बट हमें Standard Deviation निकालना है। तो चलिए Standard Deviation देखते हैं कैसे निकालेंगे। तो सिंपली हम क्या करें, ये जो हमें अंडर रूट तो हम बाद में करेंगे, पहले ये जो टर्म है ना, ये इसके लिए हम टेबल बना लेते हैं। देखिए कंपनी ए का पहले निकालते हैं। ये आर यानी रिटर्न तो हमें दिया गया है क्वेश्चन में six seven eight nine ten, P I question में दिया गया है, प्रोबेबिलिटी इन रिटर्न की ये दी गई है। तो अब हम क्या करें, this is the formula, formula हमें पता है, तो हम क्या करें, सबसे पहले R I minus E R निकाल लेते हैं। R I minus E R निकाल लें, ये देखिए R I minus E R निकाल लें। ठीक है, एक कॉलम इसका बना लेते हैं, फिर उसके बाद क्या करेंगे, इनको स्क्वायर कर दें, क्योंकि इसका देखिए स्क्वायर चाहिए ना यहाँ पे, तो एक कॉलम हमने बना लिया R R I minus E R का हमने एक कॉलम बना लिया, तो R I minus E R का एक कॉलम बना, एक कॉलम इसके स्क्वायर का बना लें। ठीक है, तो हमारा यहां तक कैलकुलेट हो जाएगा, तो एक कॉलम हमने इसके स्क्वायर का बना लिया। अगला कॉलम क्या करें, मल्टीप्लाई कर दे पी से, तो अगला कॉलम हमने पी से मल्टीप्लाई करके R I minus E R का होल स्क्वायर मल्टीप्लाई करके पी आई से मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, तो एक कॉलम हमने ये बना लिया, यहां तक हो गया। अब इसके बाद ये जब पूरा निकल जाएगा तो हमें केवल स्क्वायर रूट करना बाकी रह जाएगा। ठीक, तो तरीका ये यूज करेंगे, मैंने कैलकुलेशन टाइम ना वेस्ट हो इसे कैलकुलेशन पहले से आपके लिए करके रखा है, आपको मैं केवल समझा रही हूँ। ठीक है, तो R I R I minus E R करें तो आर आई क्या है सिक्स, ठीक है, ई आर क्या है एट, यहाँ पे ई आर क्या है, ई आर इज एट, अभी हमने निकाला ना एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या है, एक्सपेक्टेड रिटर्न इज एट, तो क्या होगा सिक्स माइनस एट, तो सिक्स माइनस एट कितना आता है minus two, seven minus eight कितना आएगा माइनस वन, एट माइनस एट कितना आएगा जीरो, नाइन माइनस एट कितना आएगा, वन, फिर टेन माइनस एट कितना आएगा, टू, ठीक। तो ये, ये नंबर्स आ गए, समझ में आ गया। अब अगला कॉलम क्या है, इसको हमें स्क्वायर करना है ना, जो ये आया है इसको स्क्वायर कर दो क्योंकि यहाँ पे फॉर्मूले में स्क्वायर है, ठीक है। तो माइनस टू का स्क्वायर फोर, माइनस वन का स्क्वायर वन, जीरो का जीरो, वन का वन, टू का फोर, ये हो गया, ठीक है। अगला क्या है, हमें प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना है, तो फोर मल्टीप्लाइड बाई पॉइंट वन कितना आएगा, point four, one multiplied by point two five तो आ गया point two five, zero multiplied by this, zero को किसी से मल्टीप्लाई करो जीरो आएगा, वन इंटू पॉइंट टू फाइव तो आ गया point two five, four into point one तो आ गया पॉइंट फोर जीरो आ गया। तो अब इसके बाद क्या करें, इन सबको सम कर दीजिए, क्योंकि ये क्या है, समेशन है ना, तो इन सबको सम कर दीजिए, इसका मतलब होता है समेशन, ठीक है। इन सबको सम कर दीजिए, आ गया पॉइंट, आ गया वन पॉइंट थ्री जीरो, ठीक है। तो ये इसकी पूरी की वैल्यू हमने टेबल से निकाल ली, कितना आ गया वन पॉइंट थ्री जीरो। तो क्या करें, अंडर रूट वन पॉइंट थ्री जीरो करें, तो अब ये जो आएगा वो क्या होगा, standard deviation सिग्मा होगा। तो जब आप इस अंडर रूट की वैल्यू निकालेंगे, कैलकुलेटर आपको एग्जाम में अलाउ होता है, बेसिक कैलकुलेटर अलाउ होता है, तो जब आप इस अंडर रूट की वैल्यू निकालेंगे यू विल गेट 1.14। आपकी वैल्यू कितनी निकल के आएगी, 1.14। यानी जो कंपनी ए का शेयर है उसकी जो Standard Deviation है, उसके रिटर्न का जो Standard Deviation है वो कितना आया, 1.14। एंड सेम तरीके से हम कंपनी बी का Standard Deviation निकालेंगे। आर की वैल्यू दी है, पी की वैल्यू दी है, R is return, P is the probability of this return, ठीक है, वो दिया है, फॉर्मूला हम जानते हैं, दिस इज द फॉर्मूला। तो क्या करें, सेम वही, पहले R I minus E R, एक कॉलम बनाएंगे R I minus E R, फिर क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है ना, तो एक स्क्वायर का फॉर्म कॉलम बना लेंगे, फिर इसको पी आई से मल्टीप्लाई करना है तो पी आई से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, उसके बाद अंडर रूट ले लेंगे। तो आर माइनस ई आर, तो four minus E R expected return कितना है, एट है ना, कंपनी बी का भी एक्सपेक्टेड रिटर्न एट आया, तो फोर माइनस एट, ठीक है, फोर माइनस एट कितना हुआ, minus four, six minus eight minus two, eight minus eight zero, ten minus eight two, twelve minus eight कितना हुआ, फोर, ठीक है, तो ये आ गया। अब क्या करें, इसका स्क्वायर कर दें, माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, माइनस टू का स्क्वायर फोर, जीरो का स्क्वायर जीरो, टू का फोर, फोर का सिक्सटीन, ये आ गया। अब क्या करें, ठीक है, ये हमने स्क्वायर निकाल लिया। अब क्या करें, इसको प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करें, तो 16 multiplied by point one, one point six, four multiplied by point two, point eight, zero multiplied by this तो zero, four multiplied by point two, point eight, sixteen multiplied by point one, ये आ गया, ठीक है। अब क्या करें, ये आ गया। अब इसका क्या करना है, समेशन करना है ना, तो हमने समेशन किया तो आ गया 4.8, ठीक है, समेशन किया तो कितना आया 4.8। अब हम इस 4.8 का क्या लेंगे, अंडर रूट, तो हमारा क्या आ जाएगा, Standard Deviation. तो ये Standard Deviation आ गया कितना, 2.19।
ठीक, तो आपने देखा कंपनी ए का standard deviation कितना आया 1.14, कंपनी बी का standard deviation कितना आया 2.19, 2.19। तो अब आप बता सकते हैं कि which company is more risky, या किसका, किस कंपनी का जो वेरिएशन है रिटर्न का वो ज्यादा है। तो हम देख के बता सकते हैं कि कंपनी बी जो है this is more risky, company A is, company A का जो, uh, क्या लीजिए, company A is less risky, company A come risky है ना, क्यों? क्योंकि इसका जो standard deviation है वो कितना निकल के आया 1.14, कितना निकल के आया 1.14 कंपनी ए का, जबकि कंपनी बी का कितना है 2.19। कंपनी बी का जो standard deviation है वो 2.19 है, यानी कंपनी बी जो है उसका जो रिटर्न है, उसका जो वेरिएशन हो रहा है वो क्या है, ज्यादा है, 2.19 है, जबकि कंपनी ए जो है इसका क्या है standard deviation, इसका standard deviation 1.14 है। इसका मतलब क्या है, जो रिटर्न है उसमें जो वेरिएशन हो रहा है वो कम है। तो इस तरीके से standard deviation निकाला जाता है। कंपनी ए कंपनी बी दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न सेम आया था 8, लेकिन जो वेरिएशन आया एक्सपेक्टेड रिटर्न में, जो वेरिएशन आया एक्सपेक्टेड रिटर्न में जिसे हम रिस्क कहते हैं, वो जो स्टैंडर्ड, वो हमने standard deviation से कैलकुलेट किया और कितना आया, एक का आया, कंपनी ए का कितना आया 1.14, कंपनी बी का कितना आया 2.19। तो हम कह सकते हैं कि company A is less risky, company A क्या है, लेस रिस्की है, कंपनी ए क्या है, ज्यादा स्टेबल है, कंपनी ए के रिटर्न में वेरिएशन कम है, कंपनी बी के रिटर्न में वेरिएशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, कंपनी ए के कंपेयर में। तो इस तरीके से हम डिसीजन ले सकते हैं कि किस कंपनी में हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ठीक है, किसमें करना चाहिए, कंपनी ए में, क्योंकि उसमें रिस्क कम है, ठीक। तो इस तरीके से हम निकालेंगे standard deviation, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा बताना चाहती हूँ, ये वो लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट है जो मैं आज की तारीख तक अपने चैनल पे, आज की तारीख मतलब मार्च 2024 तक अपने first channel accounting master class और सेकंड चैनल pooja singh पे अपलोड कर चुकी हूँ। और एक बात और है, ये अभी तक है, अगर ये वीडियो आप कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद देख रहे हैं तो होपफुली मैं इसमें काफी न्यू सब्जेक्ट ऐड कर चुकी होंगी। ये अभी तक है मार्च 2024 तक, तो जरूर इसका फायदा उठाइएगा, इसकी हेल्प से पढ़िएगा। और अगर मेरे चैनल पे अपलोडेड वीडियोस के नोट चाहिए then you can download my application from Google Play Store. आप गूगल प्ले स्टोर से मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर मेरा पहला और दूसरा चैनल आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड प्लीज वीडियो को लाइक जरूर किया करिए, हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। एंड कमेंट करके भी मुझे जरूर बताइएगा कि how was this lecture, ये लेक्चर कैसा था, आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमें पढ़ना है characteristic regression line, characteristic regression line, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें हमें बहुत सारे ग्राफ वगैरह पढ़ने हैं, कैसे निकाली जाती है, क्या significance है कैरेक्टरिस्टिक रिग्रेशन लाइन का।
तो ये सब हमें पढ़ना है, लेकिन अब मैं ये अगले लेक्चर में पढ़ाऊंगी, ठीक है, क्योंकि ये लेक्चर ऑलरेडी काफी लेंदी हो गया है, तो यहां तक पढ़ के रखिएगा। Standard deviation कैसे निकाला जाता है ये पढ़ के रखिएगा। अगले टर्न पे हम बीटा के बारे में, अल्फा के बारे में, सीआरएल लाइन के बारे में, इसका significance क्या है, ग्राफ कैसे समझते हैं, ये सब हम डिटेल में अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मैंने जितना पढ़ाया है तब तक उतना पढ़ के रखिएगा, ठीक है। चलिए अब मिलते हैं अगले लेक्चर वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.